इसमिल्ला रह्मार रहीम डीपर लैट की तरफ से में सगेत मुझमिल काजमी आज एक दफ़ा फिर आपके सामने एक वीडियो लेका राजिर हुए हैं और इस दफ़ा हम सोचल एक्टिविटी दीगर और्ग्राइशन के साथ हम मिलके कर रहे हैं और इस यह एक्टिविटी का इसमें हम गरम कपड़े, ब्लैंकेट्स, जैकेट्स वगेरा जो मुस्ताहिक लोग होते हैं सफेद पोश्ट लोग होते हैं उसमें हम डिस्टिब्यूट करेंगे इसमें हमारे साथ जो क्लिबरेशन में दीगर और्गैशन्स हैं सबसे पहले डिलिवर कराची फोरम हैं और रिप्रेजेंट कर रहे हैं डॉक्टर सेयद नवाजुल हुदा साब इसी के साथ साथ हमारे साथ अलकाफी अकैडमी से भी आये हैं अल्लाम सलीम रिजवी साब और इसके साथ साथ जॉइनिंग हैंड्स वेलफर और्गैशन से साजित हबीब भाई भी हमारे साथ इस केंप कर रही हैं तो हम कुछ सवालात इन हजरात से करेंगे तो आईए हमारे साथ जुड़िए लेट्स को अलकाफी अकैडमी से अल्लामा सलीम रिजवी साथ हमारे साथ मौजूद हैं और अपने स्ट्रुडेंट्स के साथ इस डिस्ट्रिवीशन में अपना हिसा मिलाने आये हैं जिनका काम मस्जिद और महराब और मादारिस समालना हैं वो शोशल एक्टिवीटी में नजर नहीं आते हैं आप माशाले एक शोशल एक्टिवीटी में यहां पर आए भी हैं आपके अवाले से हमने यह भी देखा है कि आप राइटर भी हैं कितने किताबों के एक अबाकत अब जो आपने एक सूब काइम किया है यह मुशाइदे की कमी हो सकती है ऐसा नहीं है कि उल्मा जो हो खिद्मत खल्क के हो आवाले से काम नहीं करते देके इस जवदोर के अंदर जो माशी हालात हो चुके हैं पाकिस्तान के और जो हालात हैं इसमें महराब मिम्बर को समालना और उसकी जिम्मेदारियों को अदा करना ये भी एक बहुत बड़ी जौब है और अल्हमदुल्ल्ला अर्वालामीन दीगर हम शौबाजात में अगर देखें तो उस लिहाज से उल्मा और जो वारिसान महराब मिम्बर हैं तो वो एक बहुत अच्छे अंदाज के अंदर मस्जिदों में रहनुमाय कर रहीं और लोगों को रास्ता दिखा रहे हैं इसलाम का, दीन का तो हम उनको पहले तो एप्रेशीयट करते हैं खे ये उप अच्छे अंदाज के अपनी जौप को पूरा कर रहे हैं है कि हमारे जो आप तारीख उटा कर देखें असलाफ की बुजर्गों की मशायख की तो खिद्मत-खल्क का काम बहुत जादा खानकाओं से और खिद्मत-खल्क का काम बहुत जादा आस्तानों से आप इसकी पूरा एक तारीख है तो ऐसा नहीं है कि अलमा जो मौलवी आसा नहीं है ठीक है और मैं यहां पर यह अर्स करता हूं कि यह हमें उलमा नहीं सिका है कि खिद्मत-खल्क का क्या मकाम है लोगों की मदद करने का क्या मकाम है लोगों के साथ तावन करने का क्या मकाम है मेरा खाल है कि आप भी अगर यह मौजूद है तो इसके पीछ आपक एक खल का जो एक पुरा निजाम एक सिस्टम दिया है ना कि जो आप जिनके फिर नभी करीम सुलाओ अले वस्वलमा वो खुद आपको तालिमात दे हैं कि आप इस तरफ आए और उनकी खास नजरे इनायत होती है जाकात का पुरा एक निजाम में सद्के का खरात का तो यह इस इसलाम एसा वाहिद मजभ है कि जो पूरा इसका पूरा एक सिस्टम बने आवे एक गुरुकन है इसका बहुत जबर्दस इन्होंने गुफ्तू करी और यहाल काफी अकैडमी से हमारे साथ मुझूद है इन्होंने भी माशाला बहुत कॉंट्रिबूशन करा तो आई हम को डिस्रिब्यूट करती है कोई राशन हो कपड़े हो कुछ भी हो ऐसे बहुत सारी कम्यूनिटीज हैं इनसे भी यही सवाल होगा कि क्या यह भी सिफ अपने ही लोगों को टार्गेट कर रहे हैं या बिला किसी मजभ और तफरीक के टार्गेट कर रहे हैं साजिद भाई ब मदे नज़र रखते हुए हमने भी यह एक जजबा काइम हुआ कि हम भी खिदमते खल्क करें तो जॉइनिंग हैंड्स वेलफर और्गनाइजेशन के एक देरीना रिवायत है कि जब भी मौसम की सख्टियां स्टार्ट होती हैं हम उससे कबल ही मुक्तलिफ जगों पर जाकर बिला रंगो नसल बिला तफरीक हम जहना डिस्टिबूशन करते हैं कंबल हो गए जैकेट्स हो गए स्वेटर हो गए इसमें हम यह नहीं देखते कि महाजिर है पठान है एस्पेक्ट हम यह भी नहीं देखते कि वो नौन मुसलिव हैं और आपको यह सुनके खुझगवार ह साथ दिया है डूनेशन की लिहाज से इसलिए हम बिला रंगो नसल और बिला किसी तफरीक के हर इलाके में जाकर हम यह ड्राइफ करते हैं और आज हम आप लोगों के साथ आए हैं कॉलिबरेशन के साथ तो मतलब उसमें ऐसा वो नहीं एशू नहीं किसी को भी दे देते हैं हमारा एक जो गुरूप बनावे जिसमें हम डिसकेशन हम चाले ली थी हमारी डिस्ट्रिबूशन के अवाले से उसमें भी एक इसी बात निकली थी कि हम एक फलाँ कम्यूनिटी को टार्गेट करें मगर अलहमदुलिला यह साजीद भाई बिलकुल सही करें जो हमारा एक मकस देना वो यह है कि बिला किसी तफरीक के मजब के वस वक भी हमारी यही बात ही कि हम बिला किसी मजभ और तफरीक के इस डिस्ट्रिबूशन में हम इसा लेंगे हैं साजीद भाय का शुक्रिया करते हैं। जिशान बाई की तरफ चलते हैं. जिशान बाई यह जो आप ये सारी चीज़ में बाट रहें इसके पिछ आपका मकस्द क्या है? लेकिन सबसे पहले हमारा मकस्द जो यह है कि हम चाहते हैं कि हम गरीब लोगों की मदद करें. इसमें हमारा अक्सरियत जो हैं हमारे प्रोफेशनल्स पर मुस्मिल है तो हम जो अपने वसाइल के तहट जो हुने अज़ादार ये काम करते है और अभी हमारा ये मकसद है कि हम उस तबके को फोकस करें जो किसी से सवाल नहीं करता और अपने बहुत महदूद वसाइल के अंदर रहे के अपने मसाइल के हल के लिए कोश आए तो इसी तरह आप देख सकते हैं कि अभी हम कोशिश कहरें हैं लोगों के घरों पर जाके उनके घर पे दस्तक दे के उनको समान पहुचाए अगर कोई हमसे मांगने आता है मुसकों नहीं दे रहे बलकि उसके दर्वाजे तक मांचने जैसा कि नहीं नहीं नभी रहा सौन में तो रहा है नहीं है योंक सब्क Bell को और विस्को कि प्ल गौर बहुत पहरा है लोगो सब्सक्राइब इससे हैं डीर्वीर क moment करी नहीं है कर दिनुट हम लोग बहुत पहले से हैं तो ऐसा नहीं है कि हम रोड पर ट्रक खड़ा करके गाड़ी खड़ी करके बाढ़ देते हैं हम क्या करते हैं घर गर पहुंचाते हैं अच्छा है इसमें यह है कि यह क्लोड डिस्ट्रिबूशन केमपेन इसके लाब आपने कौन-कौन सी केमपेन्स की हैं वेलफर के मिलाब इस तरह हमारे तो 24 आवर और पूरा साल चर रहे होते हैं उसमें यह होता है कि जिसना कोई सफैद पोश आगया ऑपरेशन है तो उनके मामलात हम लोग देख रहे होते हैं लॉक्डाउन के अंदर हमने 15,000 राशन पूरे कराची में शहर म अगर पन्जाब के हमारे इक ग्रूप है वहां पे भी जो रिक्वर्मेंट्स आरी होते हैं उनको भी हम लोग फुल्फिल कर रहते हैं तो अगर किसी बंदे को आपके बास आना हो तो आ सकता है बिलकुल आ सकते हैं और अगर किसी पी बंदे को नहीं जो हमारी टीम से इलाक सामिल आज सकता है हर किसी से हम क Courtney क Ryan कि हमने के बहुत सब्सक्राइब काम कररी ऐज पॉरी होल टीम का मुझसा कर दा करते हैं हमारे साथ डिलीवर कराची फोरम से डॉक्टर सायद नवाजुल हुदा साहब हमारे दिल के करीब मौजूद हैं आईए इन से बड़ा इंटरस्टिंग सवाल हर दफा की तरह पॉलिटिक्स वाला डॉक्टर साथ आप देखें पूरे पाकिस्तान में कोई मरता है कोई जीता है कोई गरीब है किसी की जॉब चली गई है कोई ना कोई नॉन प्रॉफिट और्गनिजेशन उनकी हल्प कर रही है सेलानी एधी हो गई एफजी आरेफ हो गई सब जैसा अभी डिलिवर कराची फोर्म यह सब डिस्टिब्यूट कर रही है हुकूमत क्या कर रही है कि हो मेरा गाला है डोढ़ान जाधा परमीशन दे तो यह कुछ जाधा लुटने के लिए मजीद लूटने के लिए आ जोगी है लोगों के शार है कि न न॥ा-टो बहु हु Fr जो था वो थो खुद्धूशी कर लेता है तो यहां डॉन बैठाव है अच्छा टेक्स देने के बावजूद भी सवूलियांत महया नहीं हो रही है नहीं जो कुछ भी अब एक्टिविटी कर रहे हैं न मुझे मिल भाई यह स्टेट की रिस्पॉंसिबिलिटी है और हमारा मुल्क जो है वैसे तो आइन में यह पाकिस्तान की मिसाला यू लें कि आप देखते हैं जाहिट जनरल स्टोर तो एक आदमी समझता है जाहिट में कोई तक्वे वाला शक्स होगा तो बहुत इमानदाई से चीज़े बेचे रहा होगा जब अंदर जाता तो दो नमबरी चल लाई है तो हमारी अभी इस्लामी ज हुखभ भी नाफिस कर दी है तो फिर यह नहीं करेंगी पिर हम परिंदों को बचाने पर बात कर रहा होंगे कीडों को कैसे सेफ किया ज़यद लें होंगे क्यूंके उनके पास काम नहीं होता हैं सब कुछ well settled जिन्दगी होती है आपकी गाड़ी आपका बंगला किस तरफ है मेरे पास जो गाड़ी है वोई बेगम की है बंगला एनी भाई के घर में साथ उनके तो यह यह मेरे पास विलाल बागी जो salary कमाता हूं तो tax वहले कटते salary बाद दे मिलती है वितलब आपका कोई सा लाइट है तो अभी हमने एक एक अच्छी चीज जो मैंने देखी और मैं समझता हूं कि शायद शायद यह पाकिस्तान के लिए एक गेम चेंजर हो कि कराची में जो नौजवान यंग जो काम कर रहे हैं एक बेड़ा लेकर उठे हैं कि मुल्क के अंदर हकीकी जमूदियत को एक तरफ लाना है तो और वो सारे आपस में मिल गए हैं जैसे कि इतनी बड़ी एक्टिविटी आप रन कर रहे हैं कि डीपल लाइट है इसके अंदर काफी है इसके अंदर ड्रीवर कराची है जानिंग हैं और आपके मुस्लिम यूट अलाइंस वालों का भी पार्ट है तो हम ड्रॉक्टर साब के साथ खड़ें अभी हमारे साथ मौजूद हैं वन एन ओनली हमारे दिल के गरीब और डीपल लाइट के रिप्रेजन्टेटिव हमारे साथ फुरकान भाई भी मौजूद हैं पीछे आप मनाजिर भी देख रहे होंगे डिस्टिबूशन के फुरकान हम इसकी तैयारी के वाले से सवाल करेंगा फुरकान भाई डीपल डाइट डिलिवर कराची फोरॉम दीगर और और इसकी तैयारी के हवाले से शौट जन्नी आप मुक्तसर अलफाज में बताएंगे इसमें हमने तैयारी ये की है कि अमूमन जिस तरह अचा हम में जो हमने क् फर्क मेजर डिफरेंस यह है कि दीगर लोग कहीं पर खड़े होकर लोगों को बाटना शुरू कर देते हैं तो उसमें क्या होता है कि सफेद पोश और जिन तक पहुंचाना होता है नहीं पहुंच पाता जो बजारी या इस तरह के जो कारोवारी लोग होते ना इस फील्ड की वीडियो नहीं बना रहे और दूसरा सबसे बड़ा यह है कि यहां लोग कहेंगे कि हर बंदा तो मुस्तेक नहीं होगा तो हमारा यह उसूल है कि अगर हम 400 घरों के अंदे तक्सीम करेंगे हमारा जो तकरीबन इस्टेमिट है वो है 500 के करीब तो अगर 500 में करते हैं तो क झाल